आवाज तो सब उठाते हैं लेकिन समाधान कौन बताएगा समस्याएं तो सब गिनवाते हैं सुप्रेम कोट में आज से 60 साल पुराने योधिया केस में शुरू हुई सुनवाई राम जन भीनी बाबी मस्जिद स्वामित विवात पर हुगा फैसला गुज़ाचनाओं में जीत करें धुआधार प्रचार में जुटी राजमितिक पार्टियां कॉंग्रेस बीज़ेपी के स्टराथ की चारकों ने सम्हाली प्रचार की कमाद जन संपर्क साथने में जुटे दिककच कोशामि के सराया किल में निकाय चुनाओ को लेकर कॉंग्रेस के निशाने पर आया जिला प्रचासन मदगर्णा में हिरा फिरी की कही बात 572 वोटों कमागा हिस्साब यूपी में दबंगो के होसले बुलाने तमंची की नोग पर दरोगा के बेटे की दबंगने की सर्याम पिटाई वाइरल वीडियो से खटना कम हुआ खुलासा और कोशाम्भी में आलो पर चाइब मंदे से किसान परिशान कोल्ड स्टोर से नहीं कर पा रहे आलो की निकासी कोल्ड स्टोर मालिक भी उठा रहे लागों का नुखसा नमस्कार सौगत है आपका निशन लाइफ पर और आपके साथ हाजिर हूँ मैं कायनत अनसारी बात सबसे पहले लंबे समय से चले आ रहे है आयोधिया विवाद की 104 साल पुराने विवाद और 68 साल पुराने आयोधिया कीस की निरनाएक सुनवाई आज से सुप्रेम कोर्ट में शुरू हो गई है बाबरी मस्जद विदबंस की 25 वे वर्श गार्ट से ठीक एक दिन पहले आज सुप्रेम कोर्ट में राम जन भूमी बाबरी मस्जद स्वामित वविवाद पर सुनवाई शुरू हुई है चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा की बेंच छुलाबाद हाई कोर्ट के फैसले और पक्षकारों के दलिलों के मद्दी नजर ये तैय करी कि कि आखिर इस मकदमे का निप्टारा करने के लिए सुनवाई को कैसे पूरा किया जाए यानि हाई कोट के फैसले के अलावा और कितने तक्निकी और कानूनी बिंदों है जिन पर कोट को सुनवाई करनी है मतादे के इसे मामले से जुड़े नौहजार पन्नों के दस्तावेज और नबे हजार पन्नों में दर्ज गवाहियां पाली फार्सी संस्कृत अर्बी समीट अलग अलग भाशाओं में दर्ज हैं जिस पर सुनने वखव बोड ने कोट से इन दस्तावेजों को अनुवात करान प्रदर्शन करते हुए एनेच 24 को जाम कर दिया सोचना मिले पर पुलिस बल के साथ सिटी मजिस्ट्रीट भी मौके पर पहुँचे और प्रदर्शन कारियों को समझाने का प्रयास किया मैं आंगरमाड़ी कारिकात्री अध्याक्षे नीतुर सिंग ने सिटी मजिस्ट्रीट को 13 सूत्रिय मांग ग्यापन सौपते हुए चितामनी दी कि अगर जल्दी उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो उनका प्रदर्शन जारी रहेगा साथी उनों ने जिलादिकारी और मुख्यमंत्री को भी ग्यापन सौपनी की बात कही लोग ग्यापन देने के लिए क्लेक्टेट की तरफ आये थे वहाँ पर अपने SDM मेजिस्टेट को भेजा भी SDM सदर को वहाँ ग्यापन नहीं दिया गया इनकी तरफ से जैसा मुझे बताया SDM ने उसके बाद ये लोग आगे आए कि हम लोग लग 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 जाएंगे को शामभी के कॉड़्ी स्टोरिज में रक आलो पर च्छाइब बंदी ने किसानों का लाखो रुपया डपो दिया है सस्ताबूनी के वजह से कीसान कॉल्ड स्टोर से आलो निकासी नहीं कर रहे ऐसे में स्टोर मालिकों को भी लाकों का नुखसान उठाना पड़ रहा है किसानों द्वारा आलू निकासी ना किया जाने पर अब कोल्ड स्टोर मालिक साथ से सतर रुपे बोरी में खुद आलू बेचने लगे है इसके बाद भी कोई खरिदने के लिए वहां नहीं पहुँच रहा है तो वह भाड़ा भी उसका मतलब देने में सच्छन नहीं है जो कि पूरे किसान का हंडेट पंसेन नुक्सान और हमारे कौसांबी गोल्ड स्टोर में मालिक को 6 लाक रुपे लगवग भाड़े का नुक्सान जो कि किसान अपना अलू नहीं ले गए कुछ दाना जो है वो हम ठेक रहें बाहर हरा जो माल है वो कुछ बिग जा रहा असम की विश्वनाद जिले के गोहपूर में किसानों के दुकों और गरीबे दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही है आपको बता दें कि असम सरकार द्वारा प्रतान की गई उड़त डाल उत्तर सुनापूर गाउं के जोहलाव अबादरी नामा के किसान ग्रूप ने चौदा बेगल जमीन पर ये बीज बोए थे मगर आज तक उड़त बीज में फसल नहीं होगी है जानकारी के अनुसर गोहपूर के क्रिशी विभाग को किसानों की ओर से कई बार इस सम्बन में अवगत कराय जा चुका है लेकिन आज तक क्रिशी विभाग अधिकारियों ने कोई यहां दोरा नहीं किया है हमारा गोपूर ब्रांश इगरिकल से ब्रांश से हमको मने मिट्टी डल का बिज़ दिया है यहां में तो फोल नहीं मिला है हम लोग एक गोस में दू तिन का फोल है इसमें हम लोग जो कोसा किया है इना तेक्टर से हल मा रहा है और बैल से भी हल मा रहा है यह कोसा भी नहीं मिला है अब कैशा हम सेलेगा यह गरीब की शन आदमी लोग हम यह उसको दुख नहीं असम के चिरांग जले के रूनी खाता थाना इलाखे के भारत भुटान सीमा पर पुलिस और उगरवादी संगठन एंटी एफबी के बीच गोली बारी हुए खुफिया सुत्रों के मताबिख चिरांग पुलिस ने एक सर्च आपरेशन चलाया था सर्च आपरेशन के दुरान पहले उगरवादी संगठन ने गोली बारी शुरू की जिसका पुलिस ने भी जवाब दिया इसमें एक उगरवादी संगठन का सदसे जो है वो मारा गया साथी संगठन एंटी एफबी की एक कैम से भारी मात्रा में खादे सामागरी और हत्यार बरामत किये गए है जपुर के चौमू में युफ्ती से छेड़ चाड़ और मारफिट के बाद तनाव का माहौल हो गया है एक पक्ष के लोगों ने नारे बाजी और प्रदर्शन करते हुए मुख्यमार को से रैली निकाली और एसी पे को संबंदित मामने के लिए ग्यापन सौपाज जिसके बाद प्रशासन ने सब तक कारवाई करते हुए पूरे चौमू शहर में धार 144 लाहू करती घटना के विरोध में चौमू कजबे की मुखे बाजार बंद हैं और विवाद ज्यादा और ना बढ़े उसके लिए भारी पुलिस पोर्श भी तेरात कर दी गई है चोटी सी बात को लेकर के और दो समुदायों में टक्राव हुआ था और एक किसी व्यक्ति के घर में जाकर के मार पीट हो गई थी उसका हमने रात को मुकदमा दर्श कर लिया था और उसमें कुछ लोगों को नाम जट कर लिया है कुछ लोगों को दो तिन लोगों को हम ले भी आये हैं हम कारवाई कर रहे हैं आज जिनके घर में गुसके मार पिट हुई थी उस पक्स के कुछ लोगों ने ये कहा भई कारवाई करिये तो हम कारवाई कर रहे हैं लेकिन उसके बावज़ूत भी कुछ लोग इकटे होगे बाजार बंद करवाने की कोशिश की मैं सबसे यही निए खबरे लगता आजा रही है लेकिन वक्त एक ब्रेक का जल्द हासिर होते है रामत हारडा नर्सैना चेनतां संबर्नों सोंसांग चिन जोगी भुत बावज़ूत पपर की चलगतां चल शंकूर्था चल ढोल वज़ा चल गला खोल ये कानागा सब खुशिया बनाने वाले हैं अच्छे दिन आने वाले हैं हल्हाल शुक्ति हल्हाल तरक्कि कब तक दिला सा दिलाएंगे देश की जनता पूछी रही अब अच्छे दिन कब आएंगे बदल रहे हैं हम बदल रहे हैं आप तो क्यों ना बदले खबरों का मिज़ाज खबरों की दुनिया में नेशन लाइफ का दमदार आखा हिंदुस्तान की बदलती राजनीती से लेकर बदलते दौर की पूरी खबर हर खबर पर होगी हमारी पैनी नजब राजनीती के तीखे सवालों से लेकर आम आत्मी के सरोकार से जुड़ी हर खबर हिंदुस्तान के चप़े चप़े से खबरों को आप तक पहचाएंगे हम क्योंकि हम हर पल है आपके साथ भया वेट भया तुने मैं वेट ने क्या ना वेटी तो कर रहा हूँ टीवी साथ साथ देखने में ही मज़ा आता है ना अब अपने एटल एच्टी सेट्ट आप बोक्स पर पेन ड्राइव लगाएं और लाइव टीवी रेकॉर्ड या पॉस करें आजी मिस्ट कॉल्दे 76780-76780 पर मनुष्य का जीवन कठिन है उसे जरूरत है दिशागी आध्यात उसे मिलेगा ज्यान दीखे आध्यात दर्शन नेशन लाइव पर बदल रहे हैं हम बदल रहे हैं आप तो क्यों ना बदले खबरों का मिजज खबरों की दुनिया में नेशन लाइव का दमतार आखा हिंदुस्तान की बदलती राजनीती से लेकर बदलते दौर की पूरी खबर हर खबर पर होगी हमारी पैनी नज़र राजनीती के तीखे सवालों से लेकर आम आत्मी के सरोकार से जुड़ी हर खबर हिंदुस्तान के चप़े चप़े से खबरों को आप तक पहुचाएंगे हम क्योंकि हम हर पल हैं आपके साथ ब्रेकबास वागत है आपका बढ़ते हैं आगे गद्धी पर पहुचकर भी उन्होंने निरिक्षण किया साथी भवन पहुचकर सभी हतिकारियों को निर्देश दिया कि सभी कारे समय से पहले पूरे हो जाने चाहिए इसमें किसी तरह की कोई लापरवाही नहीं बढ़ती जाने चाहिए असम के उदाल गुड़ी जिले में महिलाओं को परिशान करने का मामला सामने आया है विदी रात एक छात्रा के उपर पत्थर से प्रहार किया गया और वो बुरी तरह से खायर हो गई खटना के तुनन बाद ही उससे सरकारी अस्पतार में भटती कराय गया है पिछले कुछ महीनों से महिलाओं पर इस तरह से बदमाश और कुछ उपद्रवी पत्थरों से हमले कर रहे हैं इस खटना को लेकर अब वो पूरे शहर में हलचल मची हुई है पुलिस को कई बार इसे संबद में सूचित किया जा चुका है लेकिन पुलिस में अब तक कोई कारवाई नहीं की है साम को कुछ बदमाश लोग पत्थर लेके आते हैं और लड़की को मारते हैं और ऐसी जरह खटना पहले भी चे सार बार हो गया है तो महिलाओं पर लगतार ये पत्थर से हमले के मामले जो है सामने आ चुके हैं असम के उदाल बुड़ी में लेकिन हैरानी की बात ये है कि कई बार पुलिस को इस मामले में शिकायत की बावजूद अब तक कोई कारवाई नहीं की गई है उतर परदेश में दबंगो के होसले किस कदर बुलंद है ये बागपत की बड़ोत में एक बार फिर देखने को मिला जहां एक वीडियो बाईरल हुआ है जिसमें के यूवक दिल्ली पुलिस के दारोगा के बेटे की सर्याम पिटाए कर रहा है तस्वीर में देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि यूपी में दबंगों के होसले कितने बुलंद है वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि किस तरह आरोपी यूवक भरे बाजार में तमंजी की नोपर दारोगा की बेटे को पीटता हुआ नजर आ रहा है बताया जा रहा है कि ये पूरा वीडियो बढ़ात के गुराना रोट का है फिलहाल पूरे सब इसे मामली की जाच में चुटी है अखवार में ये बात चुटी है अभी पुलिस को किसी ने सुचना नहीं दी प्राइमरी तोर पर जो जानकारी में आया है कि ऐसी कोई बात गटना प्रकास में नहीं आया है कहां से ये वीडियो वाइरल हुआ, किसने बनाया, कहां का है इस विशें में हम लोग जो वीडियो वाइरल हुआ है उसकी भी जाच कर रहे है किसने बनाया और कहां की गटना है और क्या मामला पुरा अकबार में जो शुपा है उस कतरन को भी हम लोगों ने संग्यान में लिया है और जिसके विशे में कहा गया है उस ब्यक्ति से भी संपर कर रहे हैं कि यद ऐसी कोई घटना हुई तो उसमें पुलिस को क्यों सुच रहे हैं और इन पूरे तक्ष्यों को जानकारी की जाएगी कि ये घटना वास्तों में क्या है जिसमें ऐसी कोई हुई है तो जो में जुचराथ विधानसभा चुनाओं में दाविधारी ठोकने वाले उमिदवारों ने नमानकन भड़ना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में बनास काठा की बड़गाम विधानसभा सीट सी नर्दली उमिदवार जुगनेश मेवानी ने नमानकन दाखिल किया बड़गाम की मत वस्तार में महार रैली करते हुए मेवानी नमानकन दाखिल करने पहुचे इस दोरा में इस थाने लोगों ने दिल खोलकर जिगनेश मेवानी का समर्थन किया रैली के दोरां जिगनेश मेवानी ने पीम नरिंदर मोदी और बीजेपी अध्याख शामिद चाह की साथ सीम विजे रुपानी पर करारा हमला बोला रैली के मंदे नजर पुलिस प्रिशासन की और से सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गए थे गुजरात में विधान सभाज चुनाओं के तहट चुनावी तैयारियां तेस हो गई है बढ़गाम विधान सभा से नर्दली उमिदवार अश्विन परवार ने अपने चुनावी कारियाले का उतखाटन क्या है इस सेट पर सभी उमिदवारों की बीच काटे की टक्कर देखने को मिल सकती है क्योंकि नर्दली उमिदवार अश्विन परमार पूर्व विधायक दौलत परमार के बेटे हैं और दौलत परमार की बढ़गाम विधान सभा में अच्छे राजनतिक पकड़ मानी चाती है मैं सेट से कांगरिस अपने उमिदवार को हटा कर जिखनेश मिवारी को सीधा समर्थन दिया है बढ़गाम यो तो कांगरिस का गड़ माना जाता है लेकिन बढ़गाम की जनता अश्विन परमार को अपना समर्थन दे रही है कार्याल उद्खार्टन के मौके पर नर्दली उमिदवार अश्विन परमार ने अपनी चुनावी एजिंडे पर भी बात की बढ़गाम मत्विस्टार और बनासकरा डिस्ट्रिक में मेरे पिता जी ने बहुत काम किया है और मैंने भी उनके रास्ते पर चलके पूरे डिस्ट्रिक में सिक्षन का एज्यूकेशन और समाज के अंदर लोगों को अप्लिकमेंट करने के लिए काम कर रहा हूँ हम लोगों ने एक अलग तरीके से काम सरू किया है कल से हम हर गाओं में जाएंगे और गाओं से सबको प्रशन पुछेंगे कभी आपका क्या प्रॉबलम है क्या है और वो जो भी बताएंगे वो उसका एक लिष्ट बना के और उसको सुलजाने का प्रेतन करेंगे जितने लोग हर समाज के लोग हर समाज के आगेवान इनका मुझे सपोर्ट है और उनके सपोर्ट और उनके आसिरवाद से मैंने फॉर्म बड़ा है और मुझे आसा है कि मैं जंगी बहुमती से विज़े हूँगा कि पूरे भारत के अंदर आप देखेंगे कि गाउं के गाउं गाउं में रोड नहीं होते थे मेरे पिता जी के टाइम पर यहां पर बहुत रोड बने अच्छे काम हुआ है बहुत सपीटल आये है यहां पर सब हुआ है यह बड़गाम का बस्टेन का प्रश्ण है यह और जो जो रोजगार का प्रस्टन है वो सॉल करने का मैं प्रयादना करूंगा। जिसमें समगर समाज के लोगों ने समर्थन की बात यहां आजर रहके कबूल की है और अश्विन भाय को जंगी बहुमत से जिताने के लिए उन्होंने आज प्रण लिया है और साथ ही हमेशा समर्थन देने का विश्वास जताया है और आगामी दिवसो में अश्विन भाय की जीत 100% नक्की है अश्विन भाय के लिए समगर जिल्ला में सहकार की बावना है और मैं एक बात हो आपको जताना चाहता हूँ कि आप यह भीड देखके अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने लोग अश्विन भाय परमार के साथ हैं और कितने कितने समर्थन उनको मिल रहा है इ प्रदेश को और AICC को लेनी पड़ेगी और इसके लिए अश्विन भाय जिम्मेदार नहीं है अश्विन भाय कॉंग्रेस के लिए समर्थन कारे करता थे पर वडगाम की जनता के प्रेम और विश्वास के विश्वास के साथ अश्विन भाय ने वडगाम की उमिद्वारी वक्त एक और ब्रेक का जल्द हासिर होते हैं राणक रडन रांगडा रावत हारडा नर्साइना चेन पांग संपर्नों सोंसांग जिन जोगी भुद्द बांग अप्तर की चल खांग चल शंकूठा चल ढोल बजा चल कला खोल ये गानागा सब खुशिया बनाने बाले हैं अच्छे दिन आने बाले हैं कब तक दिलासा दिलाएंगे तेसकी जनता पूछि रही अब अच्छे दिन कब आएंगे बदल रहे हैं हम बदल रहे हैं आप तो क्यों ना बदले खबरों का मिजज खबरों की दुनिया में नेशन लाइफ का दंदार आखाथ हिंदुस्तान की बदलती राजनीती से लेकर बदलते दौर की पूरी खबर हर खबर पर होगी हमारी पैनी नज़र राजनीती के तीखे सवालों से लेकर आम आत्मी के सरोकार से जुड़ी हर खबर हिंदुस्तान के चपे चपे से खबरों को आप तक पहुचाएंगे हम क्योंकि हम हर पल है आपके साथ गुचरात की बनांस काथा में चड़ोतर गाउं के करीब बना सैनिक मंदिर लोगों की आस्था का केंदर बनता जा रहा है खरेब 40 साल पहले बने इस मंदिर में आज भी लोग स्रड़क दुर्खटना में शहीद हुए सैनिकों को सलामी देते हैं दरसल दाती वाड़ा में रवाना हुए सैनिकों की जीप चड़ोतर के पास पलट गई थी हादसे में जीप में सबार तीनों सैनिकों की मौके पर ही मौत हो गई थी जिसके बाद सैनिकों के परिजनों और ग्रामडों ने उनकी याद में शहीदों के समारक बना दिये इन समारकों को आज भी ना सिर्फ B.S.F. के जवान मलकी यहां से गुजरने वाले मुसाफिर भी नारियल चड़ा कर यहां सलाम करते हैं करीब अने 40-42 साल की बात है पुरा नहीं उस टाइम में जब धिर सहीद या जो यहां दिवस्तान बनाया हुआ है उन लोगों का एक्सिडन हुआ था गाड़ी फल्टिका चुकी थी और अंदर जो सामान भरा था उनके सर पे लगा हुआ था और उनके तीनों सहीदों के सरीर के चुद्रे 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 बहार निकाले थे इनको और फिर इनके बात या इनके सगा वाले या कोई रिस्तेदार या फिर गाम पर आते हैं जाने वाले जो सादिन वाले लोग वह भी यहां इनके बहरन बहरन बजाकर उनका नमस्का सलामे भरके चले जाते हैं चड़ोतर गाम में वीर सहीद समारक बहन आया हुआ है यहां हमारे गाम के रोड के तिन सहीद हुए थे और यह सहीद बुरी तरह दिकाहल हुए थे और यहां सहीद हुए थे वो देश के काज के लिए काम करते थे लोग और हम दर गुरुवार के लिए यहां आते हैं और आस्ता का केंदरा हमारा बना हुआ है हम स्रीपर यहां आके उसे के चणड़ में अरपन करते हैं और हमारा कोई भी कारिया करते पहले हम उसे नमन भी करते हैं यूपी के संभल की थाना धनारी पुलिस ने एक वाहन चोड गैंग का परता फाश किया है गैंग का खुलासा करते हुए पुलिस ने तीन आरोपियों को गरफ़तार किया है बताती कि ये गैंग संभल के अलग-अलग अलाकों से मोटर साइकलों को चूरी करता था और नमबर प्लेट बिदलकर परजी काफ़ाद बिन्वाकर उनकी कम रेट में उन्हें बेच दिया करता था सभी आरोपियों से पुलिस ने छे मोटर साइकल समीत तीन सो पंद्रा बूर का तमंचा बरामत गया है पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाफ कारवाई कर उन्हें जेर्म भीच दिया है ये ठाना दरारी है धनारी में ये वान्चोरों का एक गैंग पकला गया है जिसमें तीन मेंबर जिन से मोटर साइकले बरामत की गई है इसमें खुछ लोगों दरारी चुरी के मोटर साइकले खरीदी गई है ये लोगों के देन गैने जिससे छे मोटर साइकले बेची गई है उनके ख़राब भी कारवाई की जैए बागपत में दिल्ली यमुनूतरी हाईवे पर दिल्ली पुलिस का एक सब इंस्पेक्टर हाथ से का श्रिकार हो गया जिसमें एसाई की दर्थनात मौत हो गई दुर्कटना कोतवाली बागपत शेतर के सरूरपूर गाउं के पास की है जहां सब इंस्पेक्टर बिजिंदर सिंग बाइक से दिल्ली अपनी ड्यूटी पर लाट रहे थे इसी दोरान हाईवे पर किसी अग्यात वहान ने उन्हें टक्कर मार दी और जब तक उन्हें अस्पताल ले जाया गया तब तक उनकी मौत हो चुकी थी में तक पिजिंदर सिंग मौल रूप से बागपत जन्पत के भडल गाउं के रहने वाले थे वही पोलस ने शब को पोस्ट मौटन के लिए भीज कर घटना की जान शुरू करती है पिजिंदर सिंग राणा नाम था बडल के रहने वाले हैं ये अपने गर्से अली जा रहती है इसकी लगबगी पैतानीस साल का व्यक्तिचाथ जो हमें बतायागा है तो उन्होंने बतायाए विजिंदर नाम का व्यक्ति था जिसके पिताजी के नाम सुद्वीर सिंग था और हमारे आए लगबगी पूर नो पचे पचास में पर मुरत वस्था मन लेकर आए जे वर बाद में जब हमने इसका पता हुए जके लड़के आयाए तो दिली के पुलिस में सब इंस्पेक्टर बतायाए तो पोस्पार्टम होगे हैं पोस्पार्टम के लिए हमने इसके और इस बॉलिटन में मेरे साथ बसत नहीं आद देखते रहें नीशन लाइक मनाश्था अच्छे दिन आने वाले हैं अच्छे दिन आने वाले हैं कब तक दिलासा दिलाएंगे तेज की जनता पूछी रही अब योच्छे दिन कब आएंगे